मानेवर अब मैं इस सदन में मनिपूर की बात करना चाहता हूँ मानेवर मनिपूर में जो हिंसक गटनाय हुई है वो क्यों हुई है क्या स्थिती है और इससे निपटने के लिए हमने क्या कुछ किया है इसकी डिटेल बात मैं अभी करूंगा परन्तु मैं विपक्स की इस बात से सहमत हूँ कि वहाँ पर हिंसा का तंडव हुआ है और इस हिंसा के तंडव से कोई सहमत नहीं हो सकता मनिपूर हम भी सहमत नहीं है उनसे ज़्यादा दूख हमें है परन्तु ये परिस्तिती जन्य है मैं बताना चाहता हूँ इससी गटनाओं का कोई समर्थन नहीं कर सकता समाजे नाते हमें सर्माई इस प्रकार की गटनाए वहां हुई है इससे कोई इंकार नहीं है परन्तु ये जो गटना हुई है वो सर्मनाक है उस गटना पर रागनित करना इससे भी ज्यादा कसर्म ना कि मानने वर कि मैं बताता हूं ओके प्लीज यह गलती आपकी है रेयार आपका राइन में मौना पड़ेगा मेरे चांब है हुआ है हम तो समाल कि देशने वारा आप हमारे अपर दوبारा कि मैं थो कोशिश करें सियासीतory ने मानेवर एक ब्रांटी देज भर की जंता के सामने फिलाई गई है कि ये सरकार मनिपूर पर चर्चा के लिए तयार नहीं है मैं आद भरे सदन के अंदर आपके माध्यम से सदन को बताना चाहता हूँ कि सदन आहूद भी नहीं हुआ था मैंने पत्र लिखकर अध्यक्जी से मांग की थी कि मैं चर्चा के लिए तयार हूँ, इसमें समय बर्यादा मत बढ़ा। प्लीज बैटो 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 प्लीज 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 मानेवर मैं डे वन से चर्चा के लिए तईया था बगर वो चर्चा नहीं चाहते था उनको विरोध करना था और मैं कहना चाहता हूँ मेरी चर्चा से संतुरूष्ट नहीं होती तो फिर कहते प्रदानमंत्री करें प्रदानमंत्री विचार भी करतें मगर आप सदन में चर्चा ही न होने दो मनिस्पुर्ण जैसे महतोपुण मुद्दे पर गुरू मंत्री को अपना पक्स में रखने दे कि इस प्रकार की डेमोक्रेटिक विवस्ता चाहते मने और क्या आप सोते हो कि सोर थराबा करकर आप मुझे चूप कर दोगे आप चूप नहीं कर सकते हो मानेवर मैं आज बताना चाहता हूं और बड़ी समवेदना के साथ आपके माध्यम से इस देश के 130 करोड लोगों के सामने मनिपूर की हल्या इंसा क्यों हुई है और क्या चल रहा है और सरकार ने क्या उपाई कि यह भी बताना चाहता हूं मानेवर मैं पुरानी बातों को हमें सुनाने के लिए कह रहे हो ना जी मैं समवेदन से लाजमी हूं माने और मैं पुरानी बातों को राजनीतिक हिसाब किताब के लिए नहीं सुना रहा है इसलिए नहीं सुना रहा कि आपके समय में भी हुआ ता हमारे समय में भी हुआ होता है होता है क का नहीं है हम टॉलरेट नहीं कर सकते हैं मैं पुरानी इंसाओ को इसलिए बताना चाहता हूं कि मनिपुर की नसले इंसाओ के सभाव को जनता ने जानना पड़ेगा नसले इंसा मनिपुर में जब जब होती है तब किस प्रकार से होती है वो भी जानना पड़ेगा इसलिए मै पुरानी इंसाओं को भी रखूँ गा, आपके मन में भ्रांति नहों, ये सवाल ना आये, की पुराना क्यूं बता रहें। भारतिय जनता पार्टी की सरकार के छे साल पूरी होगे। छे साल में मनिपूर में एक भी दिन कर्फिय नहीं डाला है। मनिपूर के अंदर एक भी दिन बंद नहीं रहा। मनिपूर के अंदर एक भी दिन ब्लॉकेड नहीं हुआ। और उगरवादी हिंसा लगबग लगबग समाप्थ हो गए एच छेह साल का भारतिय जनता पार्टी के सासन का इतियास थावाने वाने वाने हैं 2021 में हमारे देश की पडोस में म्यानमार में सत्ता परिवत्न हो और म्यानमार में वहाँ पर मिलेटरी का सासन आया डेमोक्रिटिक सरकार गिर गई और वहाँ पर एक कुकी डेमोक्रिटिक फंड है इसने लोगतंत्र के लिए आंदोलन चालू करा जब कुकी डेमोक्रिटिक फंड ने लोगतंत्र के लिए आंदोलन चालू करा वहाँ की मिलेटरी साशन ने इन पर कडाई करना शुरू की दबिस्ट बनाना शुरू की और चुकि म्यानमार की बॉर्डर फ्री बॉर्डर है मानिवर वहाँ फेंसिंग नहीं और आज से नहीं आजाद हुए तब से नहीं फेंसिंग नहीं तो बहुत बड़ी मात्रा में मिजोरम और मनिपूर के अंदर कुकि भाईयो का वहाँ सरना थी नाते यहां आना शुरू हुआ मैं इसलिए कहना चाहता हूं मानिवर कि कि उनका जगड़ा मनिपूर की मिलेटरी से था म्यानमार की मिलेटरी से था और दभी शुरू हुई इसलिए वो यहां पर आए मानिवर हजारों की संख्या में कुकिज आदिवासी भाई यहां आना सुरू होगी और परिवार बसने लगे कहां बसने तो जंगल में बसने लगे और एक प्रकार से मनिपूर के बाकी हिस्सों में एक असुरक्षा की भावना हुई कि हमारी जन सांखी की बज़र जाए हमने उसको देखा उसी वक्त मानेवर हमने गुरू मंत्राले में 2022 में निना किया कि अब यह बॉडर को खुला नहीं कर सकते बॉडर बनानी पड़ेगी फैंसिंग करनी पड़े हमने 10 किलो मेटर फैंसिंग पूरी कर दी है 60 किलो मेटर का काम चालू है और 600 किलो मेटर का सर्वे चालू है आपने 2014 तक कभी फैंसिंग नहीं की हमने दुरंदेशी से 30 में दंगे हुए 21 में ही फैंसिंग का काम शुरू कर दिया था 10 किलोमेटर ट्रायल फैंसिंग बन चुकी है 60 किलोमेटर का काम चालू है और 600 किलोमेटर का सर्वे बागी जिससे ए घुसपेट को रोका जा सकी है फिर एक अंडेश्ट खड़ा होने लगा कुई कि वहाँ जनसांकी की बहुत नेना एक होटी है गाटी में कुकी भाई रहते हैं पहाड पर ट्राइबल भाई रहते हैं तो उनके गाटी में मता ही रहते हैं और पहाड पर कुकी और नागा ट्राइबल भाई रहते हैं तो एक जनसांकी की के बडलाव का बड़ा दबाव रहता है कि हमारी संख्या हम अलपमत में आ जाएंगे तो इसके लिए हमने लगबग लगबग जनवरी महीने से हमने वहाँ पर जितने भी सरनाती आये थे उनको परिचय पत्रक देनी की सुवा थी उनका थम इंप्रेशन लिया और थम इंप्रेशन और आई इंप्रेशन को वाटर लि 2023 में दंगा हुआ, 21 में हमने फैंसिंग चालू करी है, 22 में हमने फैंसिंग चालू करी है और 23 की सुरुवात में हमने थम इंप्रेशन और आई इंप्रेशन लेनी की सुरुवात की और उसको भारत के वाटर लिस्ट और आधार के नेगेटिव लिस्ट में डालने की फिर भ ते लोकु में फिलती है मनुवान